हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूँ आपका हमारी एक और नई वीडियो में। कई महिलाएँ बहुत लंबे समय से pregnancy कंसीव करना चाहती हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं पता होता कि उन्हें कब रिलेशन बनाना चाहिए ताकि उनकी pregnancy कंसीव हो जाए। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि कब रिलेशन बनाने से महिला एक रात में ही pregnancy कंसीव कर सकती है। तो आप हमारे इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। अगर आप हमसे कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमें इंस्टाग्राम पर डीएम भी कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। आगे बढ़ने से पहले ये समझ लेते हैं कि pregnancy कंसीव कैसे होती है। तो जैसे ही आपके पीरियड खत्म होते हैं, वैसे ही आपके शरीर के अंदर ओवरी अंडे बनाना शुरू कर देती है और ओव्यूलेशन के दिन इन अंडों को ओवरी से निकालकर फैलोपियन ट्यूब में ले आती है। अगर आप इसी दौरान रिलेशन मेंटेन करते हैं, तभी मेल का स्पर्म आकर अंडे को फर्टाइल कर देता है और आपको pregnancy कंसीव हो जाती है। लेकिन ज़्यादातर महिलाओं को ये पता नहीं होता कि उनका ओव्यूलेशन का दिन कौन सा है और उन्हें कब रिलेशन मेंटेन करना चाहिए। तो चलिए अब हम ये समझ लेते हैं कि आप कैसे पहचान सकती हैं कि आपका ओव्यूलेशन हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। जो भी मैं सिम्टम्स आपको बताने जा रही हूँ, उसके लिए आपको अपनी बॉडी पर बहुत खास ध्यान रखना होगा ताकि आप उन संकेतों को पहचान सकें। और ओव्यूलेशन के समय होने वाले संकेतों में सबसे पहला संकेत है शरीर के तापमान में बदलाव आना। देखिए, जैसे ही किसी महिला की बॉडी के अंदर ओवरीज में से अंडा निकल करके फैलोपियन ट्यूब में आता है, वैसे ही उस महिला के शरीर का तापमान गिर जाता है। तो ऐसे में आपको अपना बॉडी टेम्परेचर रोजाना सुबह नोट करना है ताकि आपको पता चल सके कि आपका नॉर्मल टेम्परेचर क्या रहता है। और उसके बाद आपको बस उस दिन का इंतजार करना है जिस दिन आपका टेम्परेचर नीचे की तरफ गिर जाता है, और जिस दिन ये नीचे की तरफ गिरता है उसी दिन पर आपको रिलेशन मेंटेन करना है ताकि आप pregnancy कंसीव कर सकें। दूसरा लक्षण है रिलेशन बनाने की इच्छा होना। जैसे ही ओव्यूलेशन होता है वैसे ही आपके शरीर में हार्मोन में बदलाव आते रहते हैं, जिसकी वजह से आपको इस दौरान रिलेशन बनाने की इच्छा होने लगती है। और ये इसलिए होता है कि आपका शरीर आपको संकेत दे रहा होता है कि वो pregnancy के लिए तैयार हो गया है। तो ऐसे में आपको पीरियड को छोड़कर किसी भी और दिन रिलेशन बनाने की इच्छा बहुत ज़्यादा हो रही है तो समझ लीजिए कि आपको इसे बिल्कुल भी अवॉइड नहीं करना है और आपको रिलेशन ज़रूर बनाना है ताकि आप pregnancy कंसीव कर सकें। तीसरा लक्षण है ब्रेस्ट टेंडरनेस। देखिए, जैसे ही आपके पीरियड शुरू होते हैं वैसे ही आपको ब्रेस्ट टेंडरनेस यानी कि ब्रेस्ट में हल्का सा दर्द होना शुरू हो जाता है और ऐसा ही दर्द आपको ओव्यूलेशन के दिनों पर भी होगा। अगर आपको पीरियड के अलावा किसी और दिन ब्रेस्ट टेंडरनेस फील हो रही है तो समझ लीजिए कि आपकी बॉडी ने ओव्यूलेशन कर दिया है और आपको आज ही रिलेशन जरूर बनाना है ताकि आप pregnancy कंसीव कर सकें।
चौथा लक्षण है ओव्यूलेशन क्रैम्पिंग। देखिए, आपकी बॉडी में जैसे ही ओव्यूलेशन होता है वैसे ही आपकी बॉडी में हल्का सा दर्द होता है, लेकिन ये दर्द पीरियड में होने वाले दर्द से कम होता है। तो ऐसे में ज़्यादातर महिलाएं इस पर गौर नहीं करती हैं, लेकिन अगर आप ये पता लगाना चाहती हैं कि आपका ओव्यूलेशन कैंप है तो आपको ये ध्यान देना होगा कि आपको दर्द बॉडी के किस तरफ हो रहा है, क्योंकि ये दर्द पूरे पेट में नहीं होता है, बल्कि आपको ये दर्द पेट के दाएं या फिर बाएं तरफ होगा और ये अचानक से होगा। इससे भी आप पहचान सकती हैं कि ओव्यूलेशन हो गया है। पांचवा लक्षण है सर दर्द होना। अगर आपको हर महीने किसी एक समय पर सर दर्द की शिकायत होती है तो समझ लीजिए कि ये वो समय है जब आपको रिलेशन मेंटेन करना चाहिए। लेकिन आपको अक्सर सर दर्द की समस्या रहती है या फिर आपको माइग्रेन की प्रॉब्लम है तो बात अलग है, लेकिन अगर आपको कोई भी परेशानी नहीं है फिर भी आपको महीने के किसी एक समय पर सर दर्द होता है तो ये भी एक लक्षण होता है कि आप ओव्यूलेशन पीरियड में हैं और आपको आज रिलेशन मेंटेन करना चाहिए। छठवां लक्षण है मिड साइकिल स्पॉटिंग। देखिए, जैसे ही आपका ओव्यूलेशन होता है वैसे ही आपको हल्की सी ब्लीडिंग या फिर स्पॉटिंग हो सकती है और इसी को मिड साइकिलिंग स्पॉटिंग बोलते हैं, क्योंकि जब आपका अंडा ओवरी से बाहर निकलता है तब आपको हल्की सी स्पॉटिंग या फिर ब्लीडिंग हो सकती है। इसके अलावा आपको ऐसी ही स्पॉटिंग या ब्लीडिंग इम्प्लांटेशन के दिनों में भी हो सकती है। तो आपको बस इस बात का ध्यान देना है कि आपका ओव्यूलेशन का दिन कब चल रहा है और फिर आपका इम्प्लांटेशन का दिन कब चल रहा है। इससे आप डिसाइड कर सकती हैं कि ये स्पॉटिंग क्यों हो रही है और उसके हिसाब से आप रिलेशन मेंटेन कर सकती हैं। उम्मीद है कि अब आप इन लक्षणों को देखकर पहचान पाएंगी कि आपको रिलेशन कब बनाना है और अगर आप इन लक्षणों के हिसाब से रिलेशन बनाएंगी तो आप एक रात में ही pregnancy कंसीव कर सकती हैं। अब अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को जल्दी से लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हाँ, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप हमें comment बॉक्स में ज़रूर लिखें या फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके सभी सवालों के जवाब दें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।